निफ्टी में लास्ट कुछ सेशन में लगातार तेजी देखने को मिल रही है एंड जो इन्वेस्टर्स लास्ट के एक या दो साल में मार्केट में एंटर किए हैं, उनके पोर्टफोलियो में भी अब हरियाली देखने को मिल रही होगी। इस साल मार्च एंड में जब निफ्टी अपने नियर टर्म लो के पास ट्रेड कर रही थी तो उस टाइम हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी, जिसमें हम बार बार व्यूअर्स को ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि अब ग्रेडी होने का टाइम है। उसके कुछ पॉइंट्स को हमने कई बार आपसे डिस्कस किया था, जैसे कि निफ्टी का वैल्यूएशन जो कि 2015 के बाद के लो के अराउंड था एंड सेकंड था F and D दोनों का नेट बायर होना एंड ये एक्टिविटी सितंबर 2021 के बाद पहली बार हुई थी। थर्ड था F I S and D S का हिस्ट्री की हाईएस्ट एवर नेट बाइंग करना एंड कुछ और फैक्ट्स जिसे हमने अलग अलग वीडियोस में डिस्कस किया था। एंड यही कारण है कि हमारे डिस्कस किए हुए ज़्यादातर स्टॉक्स इवन के लार्ज कैप ही लास्ट टू मंथ्स में ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा रैली कर चुके हैं। ऑफकोर्स वीडियोस हमारे इन्वेस्टमेंट्स के टिप्स नहीं हैं, लेकिन अगर हमारा अप्रोच सही हो तो बॉटम फिशिंग करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। फ्रेंड्स, मैं जानता हूं कि हमारे काफ़ी सारे व्यूअर्स ऐसे भी होंगे जो मार्केट में हुए रिसेंट अपरन को मिस किए होंगे एंड अब वो कुछ ऐसी स्टॉक्स को फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे होंगे जो फंडामेंटली स्ट्रांग हो एंड अपने ऑल टाइम लो से ज़्यादा ऊपर भी नहीं गए हों। होता क्या है कि बहुत बार बहुत सारी फंडामेंटल स्ट्रांग कंपनीज मार्केट की रैली में कंट्रीब्यूट नहीं कर पाती क्योंकि उनमें नियर टर्म के लिए ट्रिगर्स मिसिंग होते हैं। तो इसलिए आज के वीडियो में हम तीन ऐसी फेमस फंडामेंटल स्ट्रांग कंपनीज को आपके सामने रखेंगे जिनको अगर आप अभी बाय करते हो तो हो सकता है कि अगले दो से चार क्वार्टर तक आपको कोई भी रिटर्न्स देखने को ना मिले, क्योंकि इन कंपनीज में नियर टर्म में कुछ खास परफॉर्म नहीं करने के अलग अलग रीजंस हैं। ऑफकोर्स ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, लेकिन आज का वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तो नमस्कार, capital and Gains में मैं सुशील देवल आपका स्वागत करता हूं। मैं रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, इसलिए वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें एंड चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, वारेन बफेट जी की कोटेशन जिसमें वो कहते हैं कि हमारे साथ सबसे अच्छी चीज़ वही होती है जब कोई ग्रेट कंपनी हमें टेम्परेरी ट्रबल में मिलती है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उसे तब बाय करने की कोशिश करते हैं जब वो ऑलरेडी टॉप परफॉर्म कर रही होती है। एंड हम भी इसमें पूरी तरह से एग्री करते हैं एंड आज का वीडियो इस कोटेशन को बिल्कुल भी वायलेट नहीं करता है। बस आज के वीडियो में हमें किसी बिजनेस में एंट्री लेने के लिए कुछ नए फैक्ट्स पता चलेंगे जिससे हम किसी कंपनी में तब एंट्री कर सकते हैं जब उसके अच्छे दिन स्टार्ट होने वाले हों। तो फर्स्ट कंपनी है डिवीज लैब्स। फ्रेंड्स, 2023 से 2025 के बीच ऑलमोस्ट 20 टू 25 मिलियन डॉलर की वैल्यू के ड्रग्स का पेटेंट खत्म होने वाला है। पेटेंट खत्म होने के बाद डिवीज लैब्स इन ड्रग्स को बल्क में प्रोडक्शन करती है। जो ड्रग्स अगले दो साल में ऑफ पेटेंट होने वाले हैं, इसके लिए कंपनी ने ऑलरेडी डीएमएफ, जिसका मतलब है ड्रग मास्टर फाइल, तो डीएमएफ भी फाइल कर रखा है। जब डीएमएफ अभी फाइल्ड है तो हम मान सकते हैं कि इससे ग्रोथ आने में अभी एक साल से ज़्यादा का समय लग सकता है। नेक्स्ट कंपनी का जो काकीनाडा में कैपेसिटी एक्सपेंशन हो रहा है, उसमें कंपनी ने 745 करोड़ स्पेंड किया है। इस प्लांट के लिए जो टोटल कैपेक्स अनाउंस हो रखा है वो 12,000 करोड़ से 15,000 करोड़ है।
एंड इस प्लांट में कंपनी की स्टार्टिंग मटेरियल जैसे कि न्यूट्रास्यूटिकल एंड इंटरमीडिएट्स का प्रोडक्शन करेगी। लेकिन इस प्लांट में प्रोडक्शन कैलेंडर ईयर 24 के एंड तक स्टार्ट होने के एस्टिमेट्स हैं। मींस इस प्लांट से ग्रोथ आने में अभी वन एंड हाफ ईयर का समय लग जाएगा। अगर आप पूछो कि हाल ही में कंपनी के लिए क्या अच्छा हुआ है, वो ये है कि कंट्रास्ट मीडिया मालिक्यूल का कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट होना। नए क्लाइंट्स अभी इस सेगमेंट के लिए जुड़ रहे हैं एंड एक्सपेक्टेड है कि कोई बड़ी एमएनसी भी इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकती है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम अभी ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन में है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हैं direct cost involve in production, raw material prices settle भी हो रहे हैं तो भी इनके मार्जिन बेटर नहीं हो पा रहे हैं। ईयरली बेसिस पर बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन अभी 26.30 है, जो कि पिछले पांच सालों में सबसे कम है। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी 30.78 है, जो कि पिछले पांच सालों में सबसे कम है। एंड इनको नॉर्मल होने में अभी थ्री टू फोर क्वार्टर्स का टाइम लग सकता है। फ्रेंड्स, जब भी कोई कंपनी टेम्पररी ट्रबल में होती है वो बेस्ट टाइम होता है एंट्री लेने का, वो इसलिए क्योंकि ऐसे टाइम पर कंपनी की वैल्यूएशन रीजनेबल होती है। लेकिन Divis लैब्स के केस में वैल्यूएशन भी अभी फेवर में देखने को नहीं मिल रही है। Friends, company one of the best है, लेकिन इस कंपनी को कंसीडर करने के लिए अभी वेट करना चाहिए सो that कुछ वैल्यू इमर्ज हो जाए। एंड इनसाइडर एक्टिविटी की बात करें तो हमें यहाँ नेट सेलिंग ही देखने को मिल रही है। सेकंड कंपनी जुबिलेंट फूड्स है एंड मैं जानता हूं कि काफी सारे इन्वेस्टर्स इस कंपनी में इन्वेस्ट करने पर प्लान कर रहे हैं क्योंकि स्टॉक प्राइस अपने हाई से काफी नीचे ट्रेड हो रहा है। जुबिलेंट फूड्स में क्या हो रहा है कि सिंगल स्टोर सेल्स ग्रोथ पर काफी प्रेशर आया है and year on year basis पर फोर परसेंट की डी ग्रोथ हुई है। इसका रीजन जो मैनेजमेंट ने बताया है वो ये है कि हाई इन्फ्लेशन के चलते लोगों ने अपनी डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग कम की है। डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग होती है नॉन एसेंशियल स्पेंडिंग एंड सबसे ज्यादा जो इंपैक्ट देखने को मिला है वो पिज्जा कैटेगरी में ही देखने को मिला है। सेकंड क्या हो रहा है कि कंपनी के पास पोपीज नाम का ब्रांड है, इसका स्टोर ओपनिंग भी काफी फास्ट पेस पर हो रहा है एंड इसके लिए कंपनी हाई डेप्रिसिएशन दिखा रही है। दिसंबर 22 में देखें तो कंपनी ने 133 करोड़ का डेप्रिसिएशन दिखाया था एंड इस क्वार्टर में भी कंपनी ने ऑलमोस्ट उतना ही यानी कि 132 करोड़ का डेप्रिसिएशन दिखाया है। एंड सो डेप्रिसिएशन होता है इसे नेट प्रॉफिट से माइनस कर दिया जाता है, ये पैसा किसी को पे नहीं किया जाता है, ये डायरेक्टली कंपनी के कैश फ्लो में चला जाता है। बेसिकली डेप्रिसिएशन टैक्स बचाने में भी काम आता है एंड इसलिए कंपनी के नेट प्रॉफिट्स पर और भी असर देखने को मिल रहा है क्योंकि कंपनी टैक्स भी बचाने की कोशिश कर रही है डेप्रिसिएशन दिखाकर। फर्दर कंपनी के मार्जिन पर भी खराब असर देखने को मिला है एंड मैनेजमेंट ने बढ़े हुए चीज प्राइसेस को जिम्मेदार ठहराया है। एंड इस क्वार्टर में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 17% है जो कि लास्ट के सेवन टू एट क्वार्टर्स में सबसे कम है। फ्रेंड्स, अपने वीडियो में हमने जब क्यूएसआर इंडस्ट्री का एनालिसिस किया था उसमें हमने एक कंपनी के पास अलग अलग ब्रांड होने के की रिस्क को आपके सामने रखा था।
यही जुबिलेंट फूड वर्क्स के साथ हुआ है एंड इसके जो पांच ब्रांड्स आपके सामने हैं, इसमें से कोई एक काफ़ी खराब परफॉर्म कर रहा है जिसका नाम अभी सामने नहीं आया है। उस एक ब्रांड के खराब परफॉर्मेंस का इंपैक्ट भी इस कंपनी पर देखने को मिल रहा है। मैनेजमेंट अपनी कॉन कॉल में इस क्वेश्चन से बचती हुई नजर आई है कि सिंगल स्टोर सेल्स ग्रोथ की फ्यूचर गाइडेंस किस तरह से होगी। मैनेजमेंट ने यह भी बोला है कि प्रेजेंट टाइम में वो ये नहीं प्रिडिक्ट कर सकते कि डिमांड में रिकवरी कब होगी। प्रिडिक्शन की बात करें तो प्रेजेंट इश्यूज अगले तीन क्वार्टर्स तक रह सकते हैं एंड इन सारे इश्यूज के साथ कंपनी की वैल्यूएशन अपने पीयर्स के आसपास ही है। ऐसे टाइम में कंपनी की अगर वैल्यूएशन अपने पीयर से काफ़ी कम होती तो भी इसको कंसीडर किया जा सकता था, लेकिन यहाँ पर वो भी मिसिंग देखने को मिल रहा है। कंपनी काफ़ी सारे स्टेप्स ले रही है कॉस्ट को कंट्रोल करने के लिए एंड ऑपरेटिंग एफिशिएंसी को इंप्रूव करने के लिए। कंपनी अच्छी है लेकिन प्रेजेंट टाइम में वैल्यू नहीं दिख रही एंड फाइनेंशियल ईयर 24 इसी तरह से रह सकता है, इसलिए जो लोग इन्वेस्टेड हैं वो इन्वेस्टेड रह सकते हैं। फ्रेश एंट्री इस टाइम में रिकमेंडेड नहीं है। तीन से चार क्वार्टर का वेट करना जरूरी लग रहा है। Third company India energy exchange है। हाई एनर्जी प्राइसेस का इंपैक्ट इंडिया एनर्जी एक्सचेंज पर भी देखने को मिला है, क्योंकि लास्ट वन एंड हाफ ईयर में कोल एंड गैस के प्राइसेस काफ़ी हाइक हुए हैं एंड ये पूरी तरह से सेटल नहीं हुए हैं। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट में 36% बढ़ोतरी देखने को मिली है as compare to financial year 22। High prices के कारण नए कस्टमर्स अपने परचेजेस को एंड न्यू कॉन्ट्रैक्ट्स में एंटर करने के प्लान को पोस्टपोन कर रहे हैं एंड इसके कारण ट्रेडिंग वॉल्यूम्स में भी डी ग्रोथ देखने को मिली है। ट्रेडिंग वॉल्यूम्स में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर टू परसेंट की डी ग्रोथ देखने को मिली है एंड एनुअल रिजल्ट्स में फाइव परसेंट की डी ग्रोथ हुई है। कंपनी का गैस ट्रेडिंग सेगमेंट जो हाल ही में स्टार्ट हुआ है, इसमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन जो ओवरऑल वॉल्यूम्स में डी ग्रोथ हुई है उसको कवर नहीं कर पाई है। फ्रेंड्स, कंपनी के स्टॉक प्राइस में फिफ्टी परसेंट की करेक्शन होने के बावजूद भी पीई कोई खास नीचे नहीं आया है एंड आज भी पीई कंपनी के पीयर से ज़्यादा ही है। एंड अगर फॉरवर्ड पीई को निकालें तो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फाइव के बेसिस पर इसका पीई थर्टी फाइव है, जो कि हायर साइड में ही है। एंड ये सब चीज़ें एंट्री करने के क्राइटेरिया के अगेंस्ट हैं। जैसे जैसे एनर्जी प्राइसेस सेटल हो रहे हैं, डिमांड वापस आ रही है, अगले टू टू थ्री क्वार्टर्स में इसकी वॉल्यूम्स में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। फ्रेंड्स, एनर्जी ट्रेडिंग इंडस्ट्री के लिए जीएनए यानी कि जनरल नेटवर्क एक्सेस नाम का एक रेगुलेशन इंप्लीमेंट होने वाला है अगस्त तेईस में, जिससे energy generator and energy buyer के बीच के प्रोसेस काफ़ी स्मूथ हो जाएंगे। एक्सपेक्टेड है कि कंपनी को इस रेगुलेशन से बड़े ऑर्डर मिल सकते हैं, तो एक से दो क्वार्टर तक वेट करके आप इस कंपनी को फिर से स्टडी कर सकते हैं एंड एक्युमुलेशन के बारे में सोच सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखकर आपको अपने स्टॉक्स को सेल करके निकल नहीं जाना है, क्योंकि वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, लेकिन इस वीडियो से मिली हुई लर्निंग से आपको डिसीजन मेकिंग में जरूर हेल्प मिलेगी।
एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप इन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट या एक्युमुलेशन करने का प्लान कर रहे हैं तो Divis labs and Jubilant food works में इस फाइनेंशियल ईयर में वेट एंड वॉच करना चाहिए एंड इंडिया एनर्जी एक्सचेंज में अगले एक दो क्वार्टर में इसकी वॉल्यूम ग्रोथ को मॉनिटर करना चाहिए एंड उसके बाद इन्वेस्ट करने का प्लान करना चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें एंड चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care.